हेलो बच्चों, आज हम बंदर का धंधा, यह नरेंद्र गोयल जी की कविता देखेंगे। तो चलो, नरेंद्र गोयल जी का जन्म पिलखुआ गाजियाबाद में हुआ था। उनकी रचनाएं कौन कौन सी है? गीतमाला, गीत गंगा, गीत सागर, झूला झूले, चींची चिड़िया आदि है। नरेंद्र गोयल जी आप बालो बाल मनोविज्ञान के ज्ञाता माने जाते हैं। आपने बालोपयोगी बहुत सारी रचनाएं Hindi जगत को दी है। इस कविता में क्या है? तो इस कविता में कवि ने वनौषधियों द्वारा होने वाले पारंपरिक उपचारों, उसके प्रभाव पर हास्य के माध्यम से प्रकाश डाला है। तो चलो अब हम देखते हैं। हाथ लगा बंदर के एक दिन, टूटा फूटा आला, झट बंदर ने पेड़ के नीचे कुर्सी मेज ला डाला। भालू आकर बोला मुझको खांसी और जुकाम, बंदर बोला तुलसी पत्ते पीपल की जड़ थाम, पानी में तुम इन्हें उबालो सुबह शाम को लेना, खांसी जब छू मंतर होए फीस तभी तुम देना। बिल्ली बोली मुझको आया एक सौ चार बुखार, मैं शिकार पर कैसे जाऊं जल्दी इसे उतार। बंदर बोला रस गिलोय का तीन बार तुम पीना, कल से ही तुम डांस करोगे ईना मीना डीना। तभी लोमड़ी आकर बोली चिकना सुंदर मुझे बनाओ, मैं हूँ दिखूं सबसे सुंदर, ऐसी बूटी लाओ। बंदर बोला घी कुंवार तुम, क्या बोला बंदर? घी कुंवार तुम दोनों समय लगाओ, चमकेगा कुंदन सा चेहरा, फीस मुझे दे जाओ। चल निकला बंदर का धंधा। अब वह मौज मनाता, अच्छी अच्छी जड़ी बूटियाँ जंगल से वह लाता। क्या करता अब वह? अच्छी अच्छी जड़ी बूटियाँ जंगल से लाता। देखिए ये बंदर क्या करता था, जड़ी बूटियों का धंधा करता था। एक दिन एक बंदर के हाथ क्या लगा? मरीजों के हृदय की धड़कन मापने वाला यंत्र लगा, जो कैसा था? टूटा फूटा था। फिर बंदर ने क्या किया? एक मेज और कुर्सी डाली। कहाँ डाली? एक वृक्ष के नीचे डाली।
अब वह क्या करने लगा? वह बैठकर मरीजों को दवाई देने लगा। एक दिन क्या हुआ? भालू खांसी और जुकाम की शिकायत लेकर उसके पास आ गया। तब बंदर ने क्या किया? तुलसी के पत्ते और पीपल की जड़ उसके हाथ में थमा दी। इनको पानी में उबालकर सुबह शाम लेना, यह कहा। इससे खांसी भी ठीक हो जाएगी। जब तुम्हारी खांसी ठीक हो जाएगी तब मुझे फीस देना, यह बात कही। बाद में कौन आया? तो बिल्ली आई। कौन आई? बिल्ली। तो बिल्ली क्या बोली? बिल्ली बोली, मुझे बुखार है। कितना बुखार है? एक सौ चार बुखार। तो मैं शिकार पर नहीं जा पाऊंगी, मुझे जल्दी से ठीक कर दो। फिर बंदर ने क्या किया? गिलोय का रस तीन बार पीने के लिए कहा। उसने बन यानी बंदर ने क्या किया? बिल्ली को भी दवा दी और दवा से चुस्त हो जाओगी और नाचने कूदने भी लगोगी, यानी डांस भी करने लगोगी, ऐसा कहा। बाद में क्या हुआ? लोमड़ी आई। लोमड़ी ने क्या कहा? मुझे सुंदर दिखना है, मुझे ऐसी जड़ी बूटी दो कि मैं सबसे सुंदर दिखूंगी। बंदर ने उसे घी कुंवार दोनों समय चेहरे पर लगाने की सलाह दी। ऐसा करने से लोमड़ी का चेहरा कुंदन की तरह चमकने लगेगा। बंदर ने उससे अपनी फीस भी मांगी। इस तरह बंदर का यह जो जड़ी बूटियों का यानी वैद्यकीय व्यवसाय था, खूब चलने लगा। वह मौज करने लगा। साथ ही जंगल से वह क्या लाने लगा? अच्छी अच्छी जड़ी बूटियाँ लाने लगा। क्यों? क्योंकि ये जड़ी बूटियाँ बहुत ही फायदेमंद थी। आपको पता है ना ये जड़ी बूटियाँ कैसे होती है? फायदेमंद होती है। इनका असर भी बहुत अच्छी तरह से होता है। देखिए, लोमड़ी बिल्ली ने भी क्या किया? इस जड़ी बूटियों का उपयोग किया। देखिए बंदर का धंधा कैसा था? बहुत अच्छी तरह से चल रहा था।
अब आपको समझ में आई ये बंदर की धंधे वाली बात? तो चलो आप भी यह कविता सुनो और समझो। धन्यवाद।